कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पवन खेड़ा इस वक्त हमारे साथ हैं। पवन खेड़ा जी, लगातार दूसरा दिन है और इनकम टैक्स जो सर्वे कर रहा है बीबीसी के दफ्तरों में, वो अभी तक जारी है।
आप इसको सर्वे क्यों कह रहे हैं? ये तो रेड है। जहां पत्रकारों के मोबाइल जब्त कर लें, जहां उनके साथ बदतमीजी हो रही हो, ये सर्वे क्या होता है? ये तो रेड है। आप नाम कुछ दे नहीं, नाम आप कुछ भी दे दीजिए, पूरा विश्व जानता है कि आप भारत सरकार ने बीबीसी पर, हिंदुस्तान के बीबीसी के ऑफिस पर रेड डाली है इनकम टैक्स ने।
लेकिन सर्वे खुद बताया गया है
ये इन्हीं शब्दों में इसका, इसको बयान करना चाहिए, कोई सर्वे वर्वे नहीं समझ में आता।
और ये इनकम टैक्स के दायरे में नहीं आता, आप ये भी बयान दे रहे थे, उसकी क्या वजह है?
भाई, बीबीसी का रेवेन्यू मॉडल क्या है? बीबीसी का रेवेन्यू मॉडल है कि उसकी सब्सक्राइबर्स एक सालाना लाइसेंस फीस जमा कराते हैं यूनाइटेड किंगडम के पोस्ट ऑफिसेज में। पोस्ट ऑफिसेज उस पैसे को इकट्ठा करके बीबीसी को देती है, जिस पैसे से बीबीसी का खर्चा चलता है। कोई विज्ञापनों पर तो आधारित है नहीं उनका रेवेन्यू मॉडल। तो जब विज्ञापनों पर आधारित ही नहीं है, भारत का इनकम टैक्स वहां जाकर क्या रेट डाल रहा है? ये क्या तरीका है? सिर्फ डराना चाहते हो डरा लो, वो अलग बात है, लेकिन ये कोई बनता नहीं है कानूनी तौर पर।
आप कह रहे हैं डरा रही हैं, तो डरा क्यों रही हैं? डराने की क्या ज़रूरत है?
तो मोदी साहब से पूछिए, जब भी मोदी साहब डरते हैं एजेंसी इसको आगे कर देते हैं। ये तो उनकी पुरानी आदत है, गुजरात से आदत है। आप अभी देखिए पिछले तीन सालों में दैनिक भास्कर, क्विंट, वायर, एनडीटीवी किस पर नहीं रेड डाली। जो इनके खिलाफ थोड़ा सा भी सच छाप देगा उस पर ये रेड डालेंगे। और बीबीसी ने क्या किया, बीस साल पुराना इतिहास इन्हीं का है, तथ्यों पर आधारित जो भी था, जो सार्वजनिक क्षेत्र में ये सब चीजें थी, उन्हीं तथ्यों को सामने रख दिया। लोगों के आप सौ साल पुराना इतिहास निकाल निकाल के सुझाव देते हो कि साहब आप नेहरू मत करो, गांधी करो, गांधी मत करो, नेहरू करो, सरनेम्स तक पे पहुंच जाते हैं। अपना इतिहास बीस साल का क्यों दबाना चाहते हैं, क्यों छिपाना चाहते हैं, क्या डर है?
लेकिन बीजेपी तो कह रही है स्वतंत्र एजेंसी अपना काम कर रही है, काम करने देना चाहिए।
देख रहे हैं ना हमने कैसे इन्होंने दैनिक भास्कर को भी काम करने दिया। दैनिक भास्कर ने क्या किया था, कोविड में हुई लाशें जो मौतें थी उनकी लाशों की फोटो डाल दी थी, उसी में घबरा गए। अरे जो है तथ्य वो तो मीडिया सामने लाएगा ही ना, आज नहीं तो कल कोई ना कोई मीडिया वाला लाएगा ही। आप कितनों को चुप कराओगे?
आपने विदेशों की इमेज का सवाल उठाया है, ये क्या सवाल है?
आप बताओ कैसी छवि बन रही है? हम जी ट्वेंटी में जब हमें रोटेशनल चेयरमैनशिप मिलती है, हम कहते हैं मदर ऑफ डेमोक्रेसी इंडिया है, इसमें किसी को शक नहीं होना चाहिए, India is the mother of democracy. लेकिन इंडिया का जो प्रधानमंत्री है फादर ऑफ हिपोक्रेसी है, ये सामने सबको दिख रहा है। बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। मीडिया प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में हिंदुस्तान 150वें रैंक पे आया 2022 में, 2021 में वो 142वें रैंक पर था। ये आपने स्थिति मीडिया की बनाई। कितने पत्रकार हिंदुस्तान के आज जेल में हैं या पिछले आठ साल में उनको जेल में डाला गया उनको आवाज बंद कराने के लिए, वो तथ्य आपके सामने।
तो मांग क्या है अब?
हम एडिटर्स गिल्ड के स्टेटमेंट में पूरी तरह से उनसे सहमत हैं, उनके साथ खड़े हैं और हमारी मांग है कि विश्व में और अपनी जगहंसाई मत करवाइए अपनी सरकार की, अच्छी बात नहीं है। मीडिया को अपना काम करने दीजिए, कुछ काम आप भी अपना कर लीजिए, ये काम आपका नहीं है।
धन्यवाद बात करने के लिए। और पवन खेड़ा कई बड़े आरोप लगाते हुए इस पूरे मामले को लेकर कहीं न कहीं पीछे की जो राजनीति है उस पर सवाल उठा रहे थे। साथ ही इनकम टैक्स के दायरे में बीबीसी नहीं आता है, ये भी वो कह रहे थे। तो इस पूरे मामले को लेकर कांग्रेस की ओर से मांग करते हुए यहाँ पर प्रेस के साथ खड़े हैं, ये वो कह रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये मामला राजनीतिक तौर पर तूल पकड़ रहा है और उसको लेकर अब पवन खेड़ा ने भी नए आरोप लगाए हैं। कैमरामैन विदर्भ के साथ प्रदीप कुमार, total news delhi.